आज बनाएंगे गीए की एक ऐसी नई हटके रेसिपी जो आपने शायद ही कपी ट्राय करी होगी इसको बनाना बेहद ही जादा आसान है और बहुत ही यूनिक ऑथिंटिक स्टाइल से आज इसे तैयार किया जाएगा तो चलिए दोस्तों गीए की यूनिक रेसिपी बनाने के लिए हमने कुछ गीए प्याज, टमाटर, मिर्ची और अद्रक ले ली है अब एक स्टैंड ले लेंगे जहाँ पे हम अपने गीए को रख देंगे भूनने के लिए और साथ ही में अपने टमाटर, प्याज और हरी मिर्ची उसको भी रख देते हैं आपको इनको अच्छे से भून लेना है ताकि इनकी ऊपर की जो खाल है वो अच्छे से उतार ली जाए प्याज टमाटर, जो हरी मिर्ची है वो जल्दी भून के तयार हो जाती है गीए को कुछ समय जादा लगेगा क्योंकि गीए बहुत मोटा होता है तो चलिए इनकी साइट्स पलटते रहिए अभी कुछ ही देर में आप देखेंगे कि कैसे बहुत ही बढ़िया तरीके से ये टमाटर अच्छे से भून गए है हमें टमाटरों को सिर्फ इतना ही भूनना है कि इनकी उपर की खाल यानिकी स्किन को आसानी से निकाला जा सके सबसे पहले हरी मिर्ची सबसे छोटी है तो सबसे पहले भून के तयार हो जाएगी तो हरी मिर्ची दोनों भून के हम अलग कर लेते हैं उसके बाद एक दो मिनट के बाद हमारे टमाटर भी अच्छे से भून के तयार हो जाएंगे तो चलिए हरी मिर्चीज दोनों की दोनों साइट कर लिए है और अब टमाटरों को अच्छे से भून लेते हैं टमाटर आपके सामने हैं देखो कितने अच्छे बढ़िया तरीके से करारे हो गए हैं और जो हमारा ये घिया है वो भी पकना शुरू हो चुका है तो दोस्तों आप ऐसे ही अपने गैस के उपर इनको घुमाते रहें ताकि ये अच्छे तरीके से पक जाए टमाटर एक मैंने उतार दिया इसकी स्कीन अराम से अब उतर जाएगी दूसरे को भी मैं जटपट उतार लेता हूँ प्याज का मकसद हमारे को भूनने का ये था कि प्याज काटते वक्त हमारी आँखों से आसू नहीं आएंगे प्याज का और कोई काम नहीं टमाटर और जो लौकी है याने की घिया वो बहुत ही बड़िया स्वाथ देने वाला है इस रेसिपी में तो चलिए सारी चीज़े हमारी भून गई बस लौकी आने की घिया रह गया है इसको भी अच्छे से भून लेता हूँ लगबग एक दो मिनट और लगेंगे और ये अच्छे से भून के तयार हो जाएगा ये देख सकते हैं दोस्तों कितने अच्छे से भून रही है लौकी लौकी को पूरा आगे से काला कर लेना है उपरी परत इसकी अच्छे से काली हो जाएगी तभी ये लौकी भून चुकी होगी अब दोस्तों हम गैस को बंद कर चुके हैं और इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं साथ ही में जब तक यह लौकी थोड़ी थंडी होती है क्योंकि गर्मा गरम इसका चिलका उस्दाने में मुश्किल होगी तब तक टमाटर को उतारे काफी समय हो चुका है काट लेंगे दोनों की दोनों हमारी हरी मिर्ची छिल गई है दोस्तों आप देख सकते हमने इनको अच्छे से छिल लिया है अब हमारा प्यास काटके इन सब को एक पानी में डाल देंगे ताकि यह धोले हम अच्छे से काली कोई परत रह गई हो तो वह उतार जाए और उसके बाद इसको काट लें तो चलिए अब हमारा जो घिया है यानि की लौकी वो भी थोड़ी ठंडी हो गई है तो इसकी उपर की परत आपको ऐसे चाकू की मदद से उतार लेनी है उपर की परत उतारने में आपको लगबग आदा से एक मिनट लग जाएगा क्योंकि यह कालापन है और आप चाहते हैं कालापन बिल्कुल भी आपकी सबजी में ना आए तो आपको इसको अच्छे से उतारना होगा और उसके बाद हम इससे जटपट वॉश कर लेंगे फटा फट से दोनों एंड से इसे काट लेते हैं और चलते हैं इसको फटा फट से वॉश करने के लिए तो यह वॉश करके कुछ घिया हमें इस तरीके का भुनावा मिल चुगा है इसको काट लें चोटी चोटी टुकड़ों में और इसका एक दरदरा सा पेस्ट बना के तय तो यह काट लिया अब दर्दरा इसका पेस्ट बना लेते लिए मिखियो समें गिधांट 주고 सुन डाल लिया और इसका फटबाग्य है शिरू कर लिभ लिए हैं पैन में झेल कर लिकारे हैं तो चलिए अब अपनी रिजिपी को शुरू करते हैं इसका तड़का लगाने के लिए जो हमारे अनियन थे उसको फटा-फट हम छोटे-छोटे pieces में चॉप कर लेते हैं पैन में ओयल ले लेते हैं, हमने सरस्यो का तेल लिया है थोड़ा सा जीरा इसमें एड़ कर लेते हैं थोड़ी सी इसमें डाल लेते हैं दोस्तों हींग क्योंकि हींग का बहुत ही अच्छा स्वादा था है इस रेसिपी में घिये की और डाल लेते हैं एक लाल साबत मिर्ची और इसको प्याज के साथ थोड़ा सा फटा-फट से भून लेते हैं यह रेसिपी बहुत हटके और थेंटिक है मजा आ जाएगा दोस्तों एक बार ट्राइ कीजिएगा घिये की बड़िया हेल्दी रेसिपी है घिये के बहुत ज्यादा हेल्थ मेनिफिट्स होते हैं इनको आप हलका फुलका सौटे कर लीजिए ज्यादा नहीं क्योंकि अभी हमन मिनट के लिए भूनी लीजिए और साथ इमेज जो हमारा टमाटर और हरी मिर्ची थी उसका पतला एक पेस्ट बना लीजिए मैं इसका जटपट पतला सा पेस्ट तयार कर देता हूं क्योंकि अभी मैं यह तड़के में एड़ कर लूँगा फटा-फट से यह बंद करके मैं मैं इसका ऐसा बढ़िया पेस्ट तयार कर लिया है वहाँ पे प्याज अच्छे से सौटे हो चुके हैं तो यह जो टमाटर का पेस्ट था वो मैं इसमें आड़ कर लेता हूं और यह बहुत ही बढ़िया हमारा उस घिये की नई रेसिपी के लिए तड़का बनके तयार हो र देगी मिर्च लाल कलर के लिए हलकी सी हल्दी साथ ही में दोस्तों गरम मसाला धनिया पाउडर काली मिर्ची और अगर आपको पसंद हो तो थोड़ा सा इसमें चाठ मसाला भी डाल सकते हैं बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है और फिर स्वाद अनुसार नमक इसको अच्छा कलर आता है सबजी का आप एक बार तड़के में ऐसे दो क्यूब बरफ डाल के देखी का पानी की जगे बहुत खिल के खुल के आती है सबजी दोस्तों मेरे को तो बहुत ही पसंद है तो बस इसको अच्छे से मिक्स कर लिया अब ढ़क लेते हैं लगबग यह पका इसको अच्छे से घुमा लें दोस्तों जो हमारा घिया था वह लगबग 40% से 50% ही गैस पे भुना गया था तो अब जो हमने घिया मिलाया है उसको पकाना होगा हमें और पकाने के लिए इसे फटा-फट से अच्छे से घुमा लें उसके बाद हम इसे ढखके लगबग 4-5 म मिनट के लिए अच्छे से पकाएंगे ताकि हमारा घिया कहीं से भी कच्छा ना रह जाए यह देख सकते हैं दोस्तों हमारा घिया अच्छे से मिक्स हो चुका है जब तक यह घिया हम अच्छे से मिक्स करते हैं और ढखके पकाते हैं आप हमारे पेज कर लिजेगा बेहदी मुझे अभी एक परसेंट दो परसेंट गुंजाइश बाकी लग रही है एक मिनट के लिए मैं और इसे ढख रहा हूँ और उसके बाद फटा फट से इसको हटा लेता हूँ और आपको दिखाऊंगा कि कितना अच्छे से यह तयार हो चुका है तो यह लगबग हमारा घीय का भरता या फिर घीय की चटनी अच्छे से बनके तयार हो गई है बहुत ही यूनिक और आथेंटिक है कभी भी ट्राय करेंगे बहुत ही अच्छा लगेगा जहां दो रोटी खाने का मन करता है मैं तो चार-चार खा जाता हूँ तो इसको परोस लेते हैं और उपर से गार्निश कर लेते हैं किसी भी धनिये या किसी चीज जो आपको पसंदो उसकी मदद से मैं चलता हूँ दोस्तों अपना और अपनी फैमिली का ध्यार नखे रेसिपी कैसी लगी जरूर कमेंट करके बताएगा दोस्तों